भगवान राम की नगरी जहां प्रतिदिन लाकों सुरिध्धालू भगवान राम के दर्सन और पूजन के लिए आते हैं। राम मंदिर के निर्माण के बाद यहां आने वाले भगतों की संख्या में भी भारी विरिद्धी हुई है। भगतों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए आयोध्या में कई ऐसे अस्थान हैं जहां उन्हें निसुल्क खाने की व्यवस्था मिलती है। इसके साथ ही वह कम पैसे में रात्री विश्राम भी कर सकते हैं। अईसे कई धरम्शाला धर्म नगले ऐुद्धधा में श्थित हैं। तो चलिए आज हम आपको इस रिपोर्ट में विस्तार से बताते। ऐुद्धा में कई धरम्शालाएं कम पैसे में उपलब्द हैं। राम मंदिर के आसपास आपको स्री जान की महल विल्डा धरमसाला बाला जी मंदिर ट्रश्ट द्वारा संचालिक धरमसाला ही मिल जाएंगे जहां आप कम पैसे में रात्री में भी श्राम कर सकते हैं इतना ही नहीं खास बात या है कि इन धरमसालाओं में 500 रुपए से लेकर 1000 रुपए तक के कमरे उपलब्द हैं इसके साथ ही धरमसाला में साप सुत्रे कमरे इश्नान घर और सौचाले की भी शुविधा उपलब्द हैं इसके अलामा कई ऐसे धरमसालाएं और भी हैं जहां आप निसुल्क रह तो सकते हैं लेकिन आपको उसके रख रखाओं और का स्थान है जहां भक्तों के लिए निसुल्क खाने की व्यवस्ता है यहां पर भक्त के लिए साप सुत्रे कमरे और सुद्ध साका हरी भोजन उपलब्द होते हैं यहां स्थान राममंदिर से कुछी दूरी परिस्थित हैं यहां का वातावरल भक्ति में होता है राममंदि है जहां युद्ध्याने वाले रामभक्तों को सुबा और स्राम निसुल को भोजन दिया जाता है